बीते सारे तीन सालों से भी अधिक समय से फाइलों में घूम रही दिल्ली सरकार द्वारा CCTV लगाने की योजना को फिलहाल मंजूरी तो नहीं मिली है लेकिन आम आदमी पार्टी की सरकार अपने चुनावी वादे को निभाते हुए इस योजना को पाइलट प्रोजेक्ट के तौर पे शुरू करने जा रही है इसके लिए दिल्ली के अलग-अलग विधान सभावों में खुल 300 CCTV कैमरे लगाये जाएंगे और यह काम अगले महिने से शुरू हो जाएगा कैमरे के में आए रेकॉर्डिंग को महिने भर के लिए रखा जाएगा उसके बाद यह आटोमेटिक खराब हो जाएगा नई दिल्ली से आशुतोष ज्छा एटिवी भारत के लिए है